किसान साथियों नमस्कार, मैं सोनू, स्वागत है आपका आपके चैनल Black Gold Farming पे। किसान साथियों, अक्सर देखा जाता है हमारे पशु जो है हीट में तो आते हैं लेकिन हमारे पशु गाभिन नहीं ठहरते हैं। हमारे पशु बार बार repeat होते हैं, बार बार रिपीटर की समस्या होती है। किसान साथियों, इससे हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान होने लगता है, हमारे डेयरी फार्म पे भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो इसके लिए किसान साथियों आज हम देसी फार्मूला बताएंगे, जो इससे आप अगर अपने पशु को दो से तीन दिन खिलाएंगे तो आपका पशु अगले आई करवाते ही गाभिन ठहर जाएगा। ये फार्मूला बिल्कुल रामबाण की तरह काम करता है। किसान साथियों, गाभिन ना ठहरने का जो सबसे बड़ी समस्या होती है वो हमारे पशुओं के, हमारे गाय भैंस के बच्चेदानी में इन्फेक्शन की वजह से होती है। जब हमारे पशु, हमारे गाय भैंस के बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो जाता है किसान साथियों, तो आप कितना भी आई करवा लें फिर भी हमारे पशु गाभिन नहीं ठहरते, हमारे पशु का बच्चा नहीं रुकता। तो किसान साथियों, आज हम इस बीमारी का बहुत ही बढ़िया इलाज इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और पूरी जानकारी लें। किसान साथियों, बहुत ही अच्छे से हमारे ये पशु के ऊपर काम करता है। तो किसान साथियों, इस फार्मूले को बनाने के लिए आपको एक टाइम में चने का बेसन ले लेना है और उसी के साथ साथ आपको देसी घी लेना है और किसान साथियों देसी घी के साथ आपको हल्दी भी ले लेना है। आप एक बहुत ही बढ़िया दवा तैयार कर सकते हैं अपने पशुओं के बच्चेदानी के इन्फेक्शन खत्म करने के लिए, अपने पशु को गाभिन ठहराने के लिए। तो किसान साथियों चलिए बताते हैं कि इसे कैसे अपने पशु को देना है और कितनी मात्रा में देना है और किसान साथियों कितने दिनों तक देना है। किसान साथियों, इसे देने के लिए मैं आपको एक टाइम का खुराक बता देता हूँ, उसी हिसाब से आपको अपने पशु को चार से पाँच दिन देना है। तो किसान साथियों, इस फार्मूले का एक टाइम का खुराक तैयार करने के लिए आपको डेढ़ सौ ग्राम चने का बेसन ले लेना है और उसी के साथ आपको सौ ग्राम देसी घी ले लेना है और किसान साथियों पच्चीस से तीस ग्राम आपको हल्दी भी इसमें ऐड करना है। तो सबसे पहले आप देसी घी ले लें और उसे कढ़ाई में डाल के गर्म कर लें। और किसान साथियों सबसे पहले आपको बेसन का हलवा बना लेना है देसी घी में, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो आम हलवा बनता है जिसे आप सभी लोग जानते हैं, उसी तरीके से आपको बेसन और घी डाल के अच्छी तरीके से हलवा बना लीजिए। अगर घी कम पड़ रहा है तो किसान साथियों आपको जो है इसमें पानी भी ऐड कर लेना है और इसे पका के अच्छी तरीके से हलवा बना ले। हलवा बनाने के बाद किसान साथियों आपको इसमें तीस ग्राम हल्दी मिला के अपने पशु को दे देना है। इससे आपका पशु बड़े ही चाव से खाता है। और किसान साथियों ऐसा ही आपको चार से पाँच दिन देना है और चौबीस घंटे में आपको अपने पशु को एक बार ही खिलाना है और ऐसे लगातार आपको पाँच दिन तक खिलाना है। पाँच दिन खिलाते ही आपके पशु के बच्चेदानी में जो भी इन्फेक्शन रहेंगे वो सारे ख़त्म हो जाएंगे और अगले आई में आपका पशु गाभिन भी ठहरेगा। तो किसान साथियों उम्मीद करता हूँ ये आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन घंटी भी दबा लें ताकि नई जानकारी का वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप उसका लाभ उठा सके। और किसान साथियों साथ ही साथ हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें ताकि आगे किसानों तक पहुंच सके और वो इस नई जानकारी का लाभ उठा सके। तो किसान साथियों आज इसी के साथ हम इस वीडियो से अलविदा लेते हैं। नमस्कार।